इस वीडियो में मैं आपको NCP Days के बारे में बताऊंगा और NCP Days कम होनी के वज़े से आपकी Pension कम आती है ये बताऊंगा प्लस ये भी बताऊंगा कि आप इससे कैसे बच सकते हैं तो दोस्तों यहां आपके सामने नजर आ रहा है 770 दिन की चुटी अडली है तोटल सर्विस आपके 6 साल की है फॉर्मला समझ लीजे जब आपका form fancy pass किया जाता है तो आपकी passbook में जो pension amount देख रहा है वो amount नहीं देखा जाता है वहां पे देखा जाता है कि आपकी last salary कितनी थी और इसके बाद देखा जाता है आपकी service कितनी थी तो यहां इस case में जैसे आपको service 6 साल की दिख रही है तो जब यहां पे service ली जाएगी तो 6 साल लिखा जाएगा और उसमें से ये 770 दिन घटा दिये जाएगे और घटानी की वज़े से इसकी service बन जाएगी 4 साल की तो अब जहां आपको pension में पैसा नजर आ रहा है वो 6 साल की service के हिसाब से है लेकिन जब आपका form 10C पास किया जाएगा तो वहां आपको पैसे कम मिलेंगे और उसकी वज़े है ये NCP days तो NCP days आप समझ गए हैं कि NCP days की वज़े से आपका बहुत जादा पैसो का नुकसान होता है अब आप समझे कि इससे आप कैसे बचाफ कर सकते हैं तो अब मैं आ गया हूँ पास्बुक में और पास्बुक में आप देखे यहां पे सारा मसला आपको clear cut नजर आ जाएगा आप यहां देख सकते हैं ये 2021 है और इस एक महिने के अंदर ये 30 दिन छुटी पे था अगले महिने भी ये 30 दिन पे छुटी था लेकिन असलियत क्या है असलियत ये है कि जब कोई व्यक्ति नौकरी छोड़के चला जाता है तो उसके बाद उसका पैसा जमा नहीं होना चाहिए उसकी पास्बुक में कोई भी ए एंटरी आनी नहीं चाहिए लेकिन यहां आप देख लिजे कि हर महिने चलान के अंदर इसका नाम डाला जा रहा है और जिसकी वज़े से इसकी NCP Days बढ़ गए हैं अब अगर NCP Days बढ़ गए तो अब जब ये जब भी पैंशन निकालेगा तो अगर इसकी पैंशन मान लो 80, हजार होगी तो इसको पैंशन मिलेगी 40,000 और 40,000 रुपे का इसको नुक्सान हो जाएगा तो आप इस चीज़ को खुद भी समझेए आगे भी किसी का अगर काम हो तो उसे भी समझाईए कि अगर आप नौपरी छोड़ देते हैं तो आपको इस बात का ध्यान रखना है कि पासबुक के अंदर ये 00 entry नहीं आनी चाहिए बिलकुल कोई entry आनी नहीं चाहिए अगर ये entry नज़र आ रही है 0 की तो इसका मतलब है कि company आपकी absent लगा रही है और company के absent लगाने के वज़े से आपकी छुट्टियां बढ़ती जारी है और जब भी आप अपना pension निकालोगे तो वहाँ पे आपका जितना भी pension दिखा रहा है उससे काफी कम आपको pension मिलेगा तो आपको अगर ये जानकारी काम की लगे comment में बताइए और please अगर आपको ये समझ आ रहा हो कि जो मैं यहाँ जानकारी दे रहा हूँ ये काम की है तो आप मेरे चैनल को subscribe कर लिजे बहुत बहुत धनिवाद